Very good morning to all of you. StudyIQ IAS Hindi पे आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हम एक नए टॉपिक की तरफ प्रवेश करने जा रहे हैं। हम बेसिकली भारत और उसके पड़ोसी देशों के साथ संबंध पढ़ रहे हैं और इस संबंधों के क्रम में हमने सबसे पहले भारत और pakistan संबंधों को बहुत ही विस्तार से देखा और विस्तार से देखने के साथ साथ हमने मेंस के क्वेश्चन आंसर भी, लगभग मैंने सात आठ मेंस के क्वेश्चन आंसर आपको उस पूरी क्लास के दौरान अलग अलग मुद्दों के साथ करवा दिए। ठीक है, आज का हमारा टॉपिक होगा भारत बांग्लादेश संबंधों का। ठीक है, तो भारत बांग्लादेश संबंधों को भी हम बहुत ही ज्यादा विस्तार से पढ़ेंगे और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी छूटना नहीं चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले मुझे ये बता दीजिए, क्या आप लोगों को <coughs> मेरी आवाज आ रही है? क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? बता दीजिए। All clear? Very good morning Gauri, Vaishnavi, Srishti, Sachin, Shashank, Anushka, Preeti, बताइए भाई, कोमल, क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? Very good morning to all of you. शायद कमेंट्स की दिक्कत है इस फोन में, या तो आप लोग इतने सुस्त हो <laughs> हैं? वॉइस इज क्लियर ना? ठीक है, तो फटाफट आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, StudyIQ IAS Hindi का पांचवां बैच लॉन्च होने जा रहा है, मतलब शुरू होने जा रहा है ग्यारह मई से। आप बिल्कुल शुरुआत से आप इस बैच में एडमिशन ले सकते हैं। पांचवें बैच में ये ग्यारह मई शाम छह बजे से शुरू हो जाएगा। एडमिशन लेने के लिए studyIQ की ऐप या studyIQ की वेबसाइट पे जाके आप जुड़ सकते हैं इस बैच से। और एडमिशन लेने से पहले आपको हमेशा कोड यूज करना है L D live, L D L I V E, L D live code के साथ आपको ये पूरा का पूरा बैच मात्र अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। याद रखिएगा, ये एक लाइव फाउंडेशन बैच है जो जिसमें पीटी प्लस मेंस दोनों की फुल preparation कराई जाती है विद आंसर राइटिंग। बहुत ही शानदार टीम, बहुत ही शानदार डेडिकेशन के साथ आपको कंप्लीट करा रही है। लगभग तेरह से चौदह महीने में आपका पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं एल डी लाइव कोड के साथ। दोस्तों, पीडीएफ आपको मिल जाएगा Telegram channel Lalita Dahiya academy. आपको टेलीग्राम पे जाना है, Lalita Dahiya अकेडमी टाइप करना है, एक पूरा ग्रुप हमारा मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लेना है, उस पे आपको डेली पीडीएफ मिल जाएंगे। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे भी मेरे से जुड़ सकते हैं। बात करते हैं भारत बांग्लादेश संबंधों की। यदि हम देखें तो बांग्लादेश का इतिहास बांग्लादेश के संदर्भ में जो हमारा pakistan के साथ युद्ध हुआ 1971 में, उसको मैं आपको विस्तार से बता चुकी हूं। कहां पे कोई बताएगा? याद होगा मेरे ख्याल से सबको। बहुत डिटेल से मैं आप लोगों को 1971 के युद्ध के बारे में भारत pakistan relations में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूं। यहाँ पे यदि मैं एक हिंट देना चाहूं, मतलब एक फटाफट रिवाइज कराना चाहूं, तो भाई हमें पता है कि जब 1947 में हमको आजादी मिली, आजादी के साथ ही भारत का विभाजन भी होता है। यहाँ पे बनता है pakistan और यहाँ पे इसी pakistan का हिस्सा होता है बांग्लादेश। लेकिन इन दोनों देशों की भौगोलिक दूरी देखिए, ये, ये भी pakistan का ही हिस्सा था 1971 से पहले, 1971 यानी 1971 से पहले। तो बहुत सारे मुद्दे थे, उन सारे मुद्दों को मैं भारत pakistan संबंधों में डिस्कस कर चुकी हूं, चाहे वो भाषाई मुद्दा है कि भाई बंगला भाषा को प्राथमिकता नहीं दी गई, चाहे वो यहाँ पे जनसंख्या ज्यादा थी, भले ही आपको भूगोल यहाँ का ज्यादा दिखेगा लेकिन जनसंख्या यहाँ की ज्यादा थी। इस जनसंख्या के ज्यादा होने के बावजूद भी जितना प्रतिनिधित्व यहाँ की पार्टीज को मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। और ये सारे के सारे डिटेल से मुद्दे देखने के बाद हम देखते हैं कि जब यहाँ पे स्वतंत्रता की, स्वायत्तता की मांग उठने लगी तो pakistan के द्वारा ऑपरेशन सर्च लाइट चला दिया गया। और कहा जाता है इस ऑपरेशन सर्च लाइट में बच्चे, बूढ़े, जवान, महिलाएं, बहुत ही दरिंदगी बरती गई प्रत्येक व्यक्ति से। और बांग्लादेश के आंकड़ों को देखें तो बांग्लादेश के अकॉर्डिंग लगभग 3 मिलियन लोग मारे गए थे इस search light, operation search light में, जो कि pakistan के द्वारा बांग्लादेश में चलाया गया था। इसके बाद विद्रोह और भड़का, भारत ने भी फिर pakistan की हेल्प की, <coughs> सॉरी बांग्लादेश की हेल्प की, क्योंकि ये सारा मुद्दा मैं आपको डिटेल से समझा चुकी हूं, इसलिए मैं यहाँ पे फटाफट निकल गई। ठीक है, तो ध्यान रखना, फिर भारत भी हेल्प करता है और pakistan भारत पे जब आक्रमण करता है हवाई, तो भारत भी प्रत्युत्तर में pakistan के खिलाफ युद्ध करता है, यहाँ पे भी मोर्चा संभालता है भारत की सेना। और फाइनली 1971 में बांग्लादेश को क्या होता है, pakistan से आजादी मिल जाती है और बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश बन जाता है 1971 में। यदि आपको डिटेल से पढ़ना होगा तो मैं क्या करूंगी, वो जो मैंने भारत pakistan संबंधों में पढ़ाया है उस पार्ट को इन स्लाइड में भी ऐड कर दूंगी, ठीक है, शुरुआत में, ताकि आप एक बार यहां से भी रिवाइज कर लें। उसमें डिटेल से बताया है कि भारत ने क्यों भागीदारी की इस युद्ध में, है ना, भारत के क्या हित थे, बहुत सारी चीजें हैं, मैं आपको पढ़ा चुकी हूं। तो हमने देखा भाई बांग्लादेश बन गया 1971 में, और बांग्लादेश को एक राष्ट्र का दर्जा देने वाला भारत पहला राज्य था, पहला देश था। और बांग्लादेश के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने वाला भी भारत पहला देश था। ये पूरी हिस्ट्री समझ में आ गई, यानी 1971 में बांग्लादेश बन जाता है। यदि दोस्तों हम बांग्लादेश की सीमाओं की बात करें, यहाँ पे एक बार बांग्लादेश का समझे तो भारत और बांग्लादेश के बॉर्डर्स जो है ना, सीमाएं विश्व की सबसे ज्यादा उलझी हुई सीमाएं मानी जाती हैं, विश्व की सबसे ज्यादा उलझी सीमाओं में से एक मानी जाती है। 2015 से पहले जब तक हमारा, मैं अभी पृष्ठभूमि बता रही हूं, ठीक है, मतलब एक ओवरऑल बता रही हूं, फिर डिटेल से भी हम पढ़ेंगे। 2015 में हमारा लैंड लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट हुआ, उससे पहले बहुत सारे pakistan के एनक्लेव भारत में थे, भारत के एनक्लेव pakistan नहीं भाई बांग्लादेश, वो आठ नौ दिन pakistan पढ़ा है ना तो जबान पे pakistan ही छाया हुआ है, जबकि होना नहीं चाहिए, है ना। तो ध्यान रखना, बहुत सारे बांग्लादेश के एनक्लेव्स भारत में और भारत के एनक्लेव्स बांग्लादेश में। तो ये मैं डिटेल से बताऊंगी ये क्या था लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट वगैरह, ठीक है। तो यदि हम देखें यहाँ पे आपकी पश्चिम बंगाल से सीमा लगती है, ये सिक्किम है लेकिन यहाँ पे भी आपकी पश्चिम बंगाल से ही सीमा लगती है, यहाँ पे आपकी असम से सीमा लगती है, यहाँ पे मेघालय है, मेघालय से सीमा लगती है, ठीक है, यहाँ पे मिजोरम वगैरह से भी इसकी सीमा लगती है, आप देख लेना। यानी सबसे बड़ा राष्ट्र है ये जिसकी भारत के साथ सबसे लंबी सीमा है। देखने को आपको लगेगा छोटू सा, यहाँ पे चाइना, आपको लगेगा चाइना के साथ भारत की सबसे लंबी सीमा होगी, लेकिन नहीं, ध्यान रखिएगा बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे लंबी सीमाएं हैं, यानी भारत सबसे लंबी सीमाएं बांग्लादेश के साथ शेयर करता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब अच्छा ठीक है, मतलब हाँ pakistan वाली बात को माइंड नहीं करेंगे, मुझे लगा क्या बोल दिया मैंने ऐसा, ठीक है। अब एक बार पृष्ठभूमि को समझते हैं। देखो अक्सर आप लोगों को ये लगेगा कि भाई बांग्लादेश के आजादी में तो हमने पूरा जान लगा दी, हमने पूरा सहयोग दिया है, तो बांग्लादेश के साथ तो हमारे संबंध हमेशा बेहतर रहे होंगे, है ना, एक पॉइंट ऑफ व्यू ये आएगा। तो सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि हम इंडिया बांग्लादेश संबंधों को पढ़ेंगे कैसे, पढ़ने का क्रम क्या होगा। सबसे पहले हम पृष्ठभूमि देखेंगे, क्योंकि पृष्ठभूमि को समझना जरूरी होता है यदि संबंधों को अच्छे से समझना है तो। पृष्ठभूमि के क्रम में ही मैं आपको करंट से भी ऐड कर दूंगी कि वर्तमान में क्या चल रहा है, ठीक है। इसके बाद हम ये देखेंगे कि आखिर बांग्लादेश का महत्व क्या है भारत के परिप्रेक्ष्य में यदि देखें तो बांग्लादेश का इंपॉर्टेंस क्या है, किन किन मुद्दों को लेके बांग्लादेश हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। और जब बांग्लादेश का महत्व हम देख लेंगे उसके बाद हमें देखना पड़ेगा कि दोनों के संबंधों में चुनौतियां क्या हैं। मतलब सब कुछ सरल तो होता नहीं है, भारत और बांग्लादेश के संबंधों में चुनौतियां कौन कौन सी हैं, ठीक है। इन चुनौतियों को देखने के बाद हम बेसिकली अलग अलग मुद्दों को देखेंगे। सबसे पहले मैं आपको ओवरऑल यही बता दूंगी पृष्ठभूमि, वर्तमान में क्या चल रहा है, बांग्लादेश कैसे महत्वपूर्ण है भारत के दृष्टिकोण से, और इसके साथ दोनों देशों के बीच में चुनौतियां कौन कौन सी हैं। जब हम इतना देख लेंगे उसके बाद बहुत सारे मुद्दे हैं भारत और बांग्लादेश के बीच में, जैसे तिस्ता नदी, तिस्ता नदी जल विवाद, इसको हम थोड़ा विस्तार से समझेंगे क्योंकि यहां से क्वेश्चन सीधा अलग से भी बन सकता है। आ, सीमा विवाद, और इसी सीमा विवाद में हम एलबीए को भी पढ़ेंगे, लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट को पढ़ेंगे। इसी तरीके से आ, हम अलग से रक्षा संबंध देखेंगे, ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग देखेंगे, है ना। तो हम हर एक मुद्दे को चुनौतियों के बाद डिटेल से पढ़ते हुए चलेंगे और लास्ट में मैं आप लोगों को एक दो मेंस के क्वेश्चन आंसर डील करा दूंगी भारत बांग्लादेश के संबंधों के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक रहेगा ऐसे? ठीक है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ये पूरा का पूरा मुद्दा है। अब हम यदि देखें भारत और बांग्लादेश के संदर्भ में, पहले एक बार समझो, सांझी सीमाएं तो हैं और सांझी भूमि सीमाएं भी हैं, यानी हम भूमि से भी अटैच है। मैंने अभी आपको बताया, चाहे पश्चिम बंगाल है, असम है, मेघालय जैसे राज्यों से हम जुड़े हुए हैं बांग्लादेश के साथ। समुद्री सीमाएं भी हमारी जुड़ी हुई हैं बांग्लादेश के साथ। और केवल सीमाएं ही नहीं, ये बांग्लादेश जो आपको अभी एक अलग देश दिख रहा है, ये कभी भारत का हिस्सा हुआ करता था, है ना, इतना तो याद है। तो आप देखोगे कि सामाजिक तौर पे भी हमें समानता दिखेगी, आर्थिक तौर पे, सांस्कृतिक तौर पे, है ना। और ओवरऑल हम देखें भाषा, संस्कृति में ही हालांकि भाषा आ जाती है, भाषा के आधार पे समरूपता दिखेगी। तो बांग्लादेश के साथ जो हमारे संबंध हैं वो ऐतिहासिक हैं, है ना। तो और उन ऐतिहासिक संबंधों के चलते बांग्लादेश के साथ हमारी नजदीकता ऑटोमेटिकली स्थापित होती है। ठीक है, तो हमने सबसे पहले देखा भाई पृष्ठभूमि में कि हमारी सीमाएं सांझी हैं, चाहे वो भूमि सीमाएं हैं चाहे वो समुद्री सीमाएं हैं। अब यदि हम देखें भाषा के आधार पे समरूपता दिखेगी, संस्कृति के आधार पे समरूपता दिखेगी, विकास पथ में भी दोनों देश मिलके विकास करने की प्रक्रिया में आगे बढ़ रहे हैं। इस बात को समझना जरूरी है कि वो बांग्लादेश जो 1971 में आजाद होता है, जब 1971 में बांग्लादेश आजाद होता है तो दुनिया भर की समस्याएं, अशिक्षा, रोजगार नहीं है, है ना, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, पैसा नहीं है, ऐसे में वो बांग्लादेश विकास पथ के पथ पे आगे बढ़ते हुए आज कई मायनों में pakistan से आगे निकल चुका है। तो ये भी समझना जरूरी है, यहां से भी क्वेश्चन बनता है कि आखिर वो कौन-कौन से कारण रहे जिसने बांग्लादेश की समृद्धि में योगदान दिया। और आप यदि कुछ रिपोर्ट्स की माने तो कुछ मामलों में बांग्लादेश भारत से भी आगे है। जैसे हंगर इंडेक्स वगैरह की आप बात करेंगे तो हंगर इंडेक्स में बांग्लादेश हमसे भी आगे चला गया। ठीक है, मतलब कम भूखमरी है वहां पे भारत की तुलना में, यदि आप रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग चलोगे तो। हमने देखा विकास पथ के आधार पर भी दोनों देश आराम से संबंधों को बेहतर बनाते हुए चल रहे हैं। ठीक, भौगोलिक अवस्थिति भी एक दूसरे की पूरक है कि भाई हम भौगोलिक तौर पे अटैच्ड हैं एक दूसरे से, और बांग्लादेश को स्वतंत्रता प्रदान करने में और उसको मान्यता प्रदान करने वाला भारत पहला देश था। बांग्लादेश के साथ राजनयिक संबंध स्थापित करने वाला भारत पहला देश था, है ना। तो यही ध्यान रखिएगा। और इसके साथ हम ये कहें कि 1972 में, 1972 में दोनों देशों के बीच शांति और मैत्री संधि होती है। ये अपने आप में एक आधार था भारत और बांग्लादेश के संबंधों को बेहतर बनाने के लिए। तो ये पृष्ठभूमि समझ में आ रही है, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, लेकिन 1975 में बांग्लादेश में एक घटना घटित होती है। मैंने आपको जब भारत pakistan संबंधों में 1971 का युद्ध बताया था तो एक व्यक्ति की बड़ी भूमिका बताई थी, शेख मुजीबुर रहमान, है ना। शेख, बेसिकली एक बात को समझो, आज भी बांग्लादेश में दो बड़ी पार्टीज हैं। यदि हम देखें, वैसे तो तीन है लेकिन दो बड़ी पार्टीज हैं, एक आवामी लीग और एक है बीएनपी, बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी। ठीक है, एक है आवामी लीग और एक है बीएनपी। जो ये आवामी लीग है ना, इसके नेता, ये वही आवामी लीग है जिसके नेता हुआ करते थे शेख मुजीबुर रहमान। ठीक, और अब इन शेख मुजीबुर रहमान की सुपुत्री हैं जिनका नाम है आ, अरे शेख हसीना। ठीक है, अब इसको भी एक बार समझ लो, पृष्ठभूमि पे आने से पहले इसको भी थोड़ा समझना पड़ेगा। बीएनपी, बीएनपी की जो पार्टी की जो नेता है वो है खालिदा जिया। अब एक बात समझो, ये जो आवामी लीग है ना, ये भारत की पक्षधर पार्टी है, शेख मुजीबुर रहमान के द्वारा स्थापित पार्टी है और अब उन्हीं की पुत्री इस पार्टी को आगे बढ़ा रही है, इसी पार्टी की सत्ता है बेसिकली। लेकिन जो ये बीएनपी है ये इस्लामिक सिद्धांतों को मानने वाली पार्टी है, और जब इस्लामिक सिद्धांतों को मानने वाली पार्टी रहेगी तो भारत की पक्षधर पार्टी नहीं है ये, इसे हम प्रो pakistan पार्टी बोल सकते हैं। तो हम हमेशा भारत और बांग्लादेश की पृष्ठभूमि में जाके यदि देखें तो ये इतिहास रहा है कि जब जब बांग्लादेश में इस पार्टी की सत्ता रही, यानी आवामी लीग की सत्ता रही शेख मुजीबुर रहमान या फिर उनके किसी उत्तराधिकारी के नेतृत्व में, तो भारत के संबंध बांग्लादेश के साथ बेहतर रहे हैं। लेकिन जब जब बीएनपी की पार्टी रही तो भारत के संबंध बहुत ज्यादा बेहतर नहीं रहे हैं। यानी हमें ये नहीं समझना है कि बांग्लादेश के साथ हमेशा स्मूथ संबंध चले हैं, ऐसा नहीं। जब जब वहां पे बीएनपी पार्टी सत्ता में रही तब तब भारत को काफी चुनौतियों का सामना करना पड़ा, क्योंकि यह भी कहा जाता है कि जो हमारे पूर्वोत्तर के अलगाववादी संगठन थे, चाहे वो उल, उल्फा है, चाहे वो एनएससीएन है, नागालैंड वाले जो संगठन है, मतलब काफी रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया कि भाई इनको पूरी ट्रेनिंग वगैरह मिल रही है बांग्लादेश में, ये संरक्षण प्राप्त कर रहे हैं, है ना। तो बांग्लादेश के साथ हमारे संबंधों में उतार चढ़ाव आपको इतिहास में देखने को मिलेगा। जैसे मैंने आपको बताया कि जब बांग्लादेश स्वतंत्र हुआ, आवामी लीग सत्ता में थी, 1972 में दोनों देशों के बीच में संधि हो गई, संबंध एक बेहतर दिशा में चल रहे थे। लेकिन 1975 में क्या होता है, सैन्य तख्ता पलट हो जाता है, सेना का शासन हो जाता है और जो शेख मुजीबुर रहमान थे उनकी हत्या कर दी जाती है। ध्यान रखना, सैन्य शासन आ जाता है जियाउर रहमान का। ये जो जियाउर रहमान है, बीएनपी पार्टी इन्हीं के उसमें चलती है, ध्यान रखना, मतलब चलती है। अभी इन्हीं की एक विडो है खालिदा जिया, जो इस पार्टी की नेतृत्व करता है। ठीक है, तो बात समझ में आई। 1975 में बहुत बड़ा हत्याकांड हुआ था। ये कहा जाता है कि ये जो शेख मुजीबुर रहमान है, इनको और इनके परिवार के समस्त सदस्यों को मार दिया गया था इस तख्ता पलट के समय। केवल ये शेख हसीना जी बच गई थी क्योंकि ये बाहर थी उस समय, ये घर पे नहीं थी। मतलब ये बहुत बड़ा, हम ये कह सकते हैं, हत्याकांड था। तो ऐसे में 1975 में शासन आ जाता है जियाउर रहमान के पास, और जब जियाउर रहमान के पास शासन आ जाता है तो हम ये कह सकते हैं 1975 से 1979 तक लोकतंत्र हमें बांग्लादेश में देखने को नहीं मिलता। बांग्लादेश सैन्य या अर्ध सैन्य शासन के अधीन ही रहा।
ठीक है। और जब सैन्य और अर्ध सैन्य शासन के अधीन बांग्लादेश रहा और ऐसे व्यक्ति के नेतृत्व के अधीन बांग्लादेश रहा जो कि भारत का सपोर्टर है ही नहीं, जियाउर रहमान, तो ऐसे में भारत के संबंधों को उभरती अपेक्षाओं की संक्षिप्त अवधि और शिथिलता के तौर पे, मतलब यहां पे भारत और बांग्लादेश के संबंध काफी शिथिल रहे, काफी कमजोर रहे, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में बीएनपी की जो बीएनपी पार्टी, फिर चुनाव होते हैं 1991 में। हालांकि इस समय विश्व की परिस्थितियां भी यदि आप देखोगे तो इस तरीके की चल रही थी कि बांग्लादेश को भारत की जरूरत थी, भारत को बांग्लादेश की जरूरत थी, क्योंकि आप देखोगे 1990 के आसपास भारत की अर्थव्यवस्था भी चरमराई हुई है, हमारे पास भी इतना ही पैसा बच गया कि हम केवल तीन हफ्तों का ही निर्यात कर सकते थे, यानी हमें भी अपने इकोनॉमी को एक्सपैंड करना था, बांग्लादेश को भी अपनी इकोनॉमी को एक्सपैंड करना था। बांग्लादेश यहां पे pakistan से थोड़ा सा स्मार्ट निकला, समझने की बात है ये। कैसे? pakistan आज तक जियोपॉलिटिक्स में उलझा हुआ है, कश्मीर कश्मीर कश्मीर, जियोपॉलिटिक्स के मुद्दों में उलझ के pakistan जियो इकोनॉमिक्स मुद्दों पे फोकस ही नहीं कर पाया, यानी हमारे pakistan के साथ इकोनॉमिक संबंध बेहतर ही नहीं हो पाए और ना ही pakistan के अंदर जितनी क्षमता थी, pakistan की यदि आप लोकेशन वगैरह देखें, pakistan अपना ग्रोथ कर पाया। लेकिन बांग्लादेश इस मामले में स्मार्ट कैसे निकल गया? बांग्लादेश ने जियोपॉलिटिक्स को पीछे धकेल के जियो इकोनॉमिक्स को प्रमुखता दी, यानी अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ पे फोकस किया। भारत के साथ संबंधों में यदि खटास भी थी बीएनपी के दौर में, उसके बावजूद भारत बांग्लादेश के संबंध इकोनॉमिक आधारों पे चलते रहे हैं, ठीक है, इस बात का ख्याल रखना। और आप देखोगे उसी का परिणाम आज आपको दिखता है कि एक वो बांग्लादेश जो कभी भुखमरी के कगार पे था, आज वो बांग्लादेश कई पैरामीटर्स पर pakistan को पछाड़ रहा है और कुछ पैरामीटर्स पर भारत तक को पछाड़ रहा है, है ना, तो ध्यान रखना। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में खालिदा जिया वहां पे प्रधानमंत्री बनती हैं और इस दौर में संबंध ठीक ठाक चल रहे थे, लेकिन नाइनटीन नाइनटीन नाइंटी सिक्स में शेख हसीना के नेतृत्व में आवामी लीग जब सत्ता में आती है तो फिर हमारे संबंध बेहतर होते हैं। लेकिन इसके बाद फिर से खालिदा जिया की सरकार आ जाती है। आप देखोगे दो हज़ार एक से दो हज़ार छह के बीच में हम देखेंगे भारत और बांग्लादेश के संबंध निकृष्टतम अवधि में थे, सबसे बुरी अवधि में थे। हमारे पूर्वोत्तर के जो अलगाववादी संगठन हैं, चाहे वो उल्फा है जिसे United Liberation Front of Assam बोलते हैं, चाहे एनएससीएन है जिसे Nationalist Socialist Council of Nagaland बोलते हैं, आदि गुटों के द्वारा पूर्वोत्तर में, है ना, जो हमारा नॉर्थ ईस्ट है, उसमें विद्रोही गतिविधियों में वृद्धि देखने को मिली और ये प्रशिक्षण के लिए सीमा पार जाते थे, यानी बांग्लादेश से इनको प्रशिक्षण मिल रहा था, इनको फंडिंग मिल रही थी। रिपोर्ट्स कहती हैं कि फंडिंग में आप देखोगे pakistan और चाइना सबका इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि पूर्वोत्तर में अशांति इन इन देशों के हित में है। तो ध्यान रखना, 2001 से लेके 2008 तक भारत बांग्लादेश के संबंध बेहतर नहीं रहे, एक निकृष्टतम दौर हम मान सकते हैं संबंधों का। लेकिन 2008 में फिर से शेख हसीना सत्ता में आती हैं और संबंधों की एक नई दिशा शुरू होती है। तब से लेके आज तक हमारे बांग्लादेश के संबंध एक पॉजिटिव डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं। और संबंधों का विस्तार आप यदि देखोगे तो संबंधों के विस्तार में आर्थिक संबंध, आर्थिक संबंधों के साथ हम सांस्कृतिक संबंधों की दिशा में भी आगे बढ़ रहे हैं। इसके साथ रक्षा संबंध, ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग, ठीक है। इसके अलावा हम ये कह सकते हैं कि आपदा प्रबंधन को लेके दोनों देशों के बीच सहयोग है और सहयोग के बहुत सारे क्षेत्र, हाइड्रोकार्बन्स, ऊर्जा, है ना, बहुत सारे क्षेत्र आपको दोनों देशों के बीच सहयोग के मिलेंगे। ठीक है, 2009 से जैसे ही सीमा पार मुद्दों को संबोधित किया गया, द्विपक्षीय संबंधों में सुधार होना शुरू हुआ और प्रगति हुई और हम ये कह सकते हैं कि संबंधों में एक पॉजिटिव परिवर्तन देखने को मिला। बात समझ में आ गई? क्या पढ़ाया मैंने? सबसे पहले आपको मैंने एक पृष्ठभूमि बताई जो कि मैं भारत pakistan संबंधों में डिटेल में पढ़ा चुकी हूं कि भाई 1970 वॉर क्यों हुआ, क्या कारण थे, भारत ने क्यों योगदान दिया, वो स्लाइड मैं ऐड जरूर कर दूंगी इसमें, लेकिन मैं वहां पे पढ़ा चुकी हूं। उसके बाद मैंने आपको बताया कि किस तरीके से भारत पहला देश था, संबंधों में एक उतार चढ़ाव देखने को मिलता है, दो पार्टीज हैं, जब वहां पे आवामी लीग सत्ता में होती है तो संबंध बेहतर होते हैं, मतलब ट्रैक यही है। जब वहां पे बीएनपी सत्ता में होती है तो संबंध उतने बेहतर नहीं होते हैं, क्योंकि बीएनपी को एक इस्लामिक विचारधारा वाली पार्टी हम बोल सकते हैं और कहीं ना कहीं बीएनपी प्रो pakistan पार्टी है, है ना। और हमारे पूर्वोत्तर के अलगाववादी संगठन वगैरह को संरक्षण, ट्रेनिंग, फंडिंग इत्यादि देने में भी यहां का रोल रहा है। और निकृष्टतम दौर रहा 2001 से 2008 और 2008 के बाद हमारे संबंध बेहतर होते दिखते हैं। ठीक है, ध्यान रखना।
ये हो गया। अब हमें ये देखना है, अगर हम नवीनतम अद्यतन करें, मतलब नवीन बिल्कुल नए डेटाज देखें, तो आपने देखा होगा 2021 में काफी मुद्दा भी छाया हुआ था। 2021 में बांग्लादेश अपनी 50वीं वर्षगांठ मना रहा था स्वतंत्रता की। 1971 में आजाद हुआ, 2021 में 50 वर्ष हुए। तो ऐसे में बहुत सारे संबंधों का एक आधार हमें देखने को मिलता है। जैसे 2021 में भारत और बांग्लादेश ने राष्ट्रपिता, जो वहां के राष्ट्रपिता हैं बांग्लादेश के, बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की जन्म शताब्दी के समारोह के साथ साथ राजनयिक संबंधों की 50वीं वर्षगांठ, यानी हमारे और बांग्लादेश के संबंधों के लगभग 50 वर्ष से ज्यादा हो चुके हैं राजनयिक संबंधों के, ध्यान रखना। इसी के साथ जो भारत के प्रधानमंत्री ने बांग्लादेश को कोविड 19 के दौरान बहुत सारी वैक्सीन्स वगैरह दी थी, उसके लिए बांग्लादेश की प्रधानमंत्री ने भारत की भारत के प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद दिया। इसके साथ हम ये कह सकते हैं 6 दिसंबर को मित्रता दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया। ये नए डेवलपमेंट है कि भाई 6 दिसंबर को दोनों देश मित्रता दिवस के तौर पे मनाएंगे। कोविडशील्ड या फिर वैक्सीन्स के संदर्भ में भारत ने कोविड 19 के दौर में भारत ने बांग्लादेश की बड़े स्तर पे सहायता की है और 50वीं राजनयिक शता वो मनाई है दोनों देशों ने। इसके साथ ही हम ये कह सकते हैं कि जो मुक्ति संग्राम के दौरान सैनिक शहीद हुए थे, भारत भारतीय जो सैनिक शहीद हुए थे, उनके सम्मान में स्मारक के रूप में शिलान्यास किया गया है, मतलब एक स्मारक बनाया गया है। ये स्मारक वगैरह ना बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं इस रिकॉग्निशन करने के लिए कि भाई हमारे स्वतंत्रता संघर्ष में भारत का भी योगदान है, भारतीय सैनिकों का भी योगदान है। इससे बॉन्डिंग बढ़ती है दोनों देशों के बीच में, पीपल टू पीपल कनेक्ट बढ़ता है, स्वीकार्यता बढ़ती है एक दूसरे देश में एक दूसरे की, है ना। तो ध्यान रखना। तो इस तरीके के आपको रिसेंट डेवलपमेंट दिखेंगे। इसके साथ ही आप देखोगे दोनों देशों द्वारा एक मुजीब नगर है, एक नादिया है, इनके बीच ऐतिहासिक सड़क के लिए एक लिंक स्थापित करने के लिए समझौता हुआ है। और साथ ही 2021 में बांग्लादेश की यात्रा के दौरान भारत के प्रधानमंत्री ने दोनों देशों के कल्याण के लिए समझौता ज्ञापन के तहत कई संधियों पर हस्ताक्षर किए और संबंध मजबूत हुए हैं। यानी हमने जब 2001 से 2008 देखा और ये देखा संबंध सकारात्मक दिशा में बढ़ रहे हैं, तो हम करंट से भी जोड़ दिए, भाई 50वीं वर्षगांठ मनाया है और यहाँ पे दोनों देशों के बीच में एक मजबूत बॉन्डिंग देखने को मिली है, जिसके तहत चाहे स्मारक बनाना हो, चाहे कोविड नाइनटीन के हेल्प के लिए धन्यवाद देना हो, चाहे एक दिवस मनाना हो दोनों देशों के बीच में, जिसमें 6 दिसंबर को मित्रता दिवस के रूप में मनाना हो, है ना। तो इस तरीके के प्रयास हुए। भारत के प्रधानमंत्री 2021 में बांग्लादेश गए और वहां पे कल्याण संबंधी बहुत सारे समझौतों पे हस्ताक्षर हुए। जैसे आप देखोगे 2020 में वर्चुअल शिखर सम्मेलन हुआ था भारत और बांग्लादेश के बीच में। आपको ये वर्चुअल शिखर सम्मेलन नहीं याद करना क्योंकि 2023 में उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। इंपॉर्टेंस इन चीजों का है कि किन किन मुद्दों पे बात होती है। ये मुद्दे आपको हमेशा ध्यान रखने हैं। ये मुद्दे इसलिए ध्यान रखने होते हैं कि जब आप भारत बांग्लादेश संबंधों को डिटेल से देखोगे तो आपके पास कुछ पॉइंट होने चाहिए कि किन किन क्षेत्रों में हमारा सहयोग है, है ना। तो आप देखोगे द्विपक्षीय, जैसे देखोगे स्वास्थ्य क्षेत्र में सहयोग, संस्कृति में सहयोग, सीमाओं की सुरक्षा और प्रबंधन में सहयोग पे हस्ताक्षर हुए दोनों देशों के बीच में कि भाई सीमाओं की सुरक्षा सुनिश्चित हो, प्रबंधन बेहतर हो, प्रगति के लिए व्यापार में साझेदारी, यानी स्वास्थ्य क्षेत्र में हम सहयोग कर रहे हैं, सांस्कृतिक क्षेत्रों में सहयोग कर रहे हैं, सीमा सुरक्षा के क्षेत्र में सहयोग कर रहे हैं और ओवरऑल प्रगति में, एक दूसरे की प्रगति में, ताकि आर्थिक तौर पे दोनों देश सक्षम बन सके, सशक्त बन सके। ठीक है, ध्यान रखना। इसके बाद हम देखेंगे कि इसी में बहुत सारे अन्य समझौते आपको दिखेंगे, जैसे हाइड्रो का, ये सब नहीं देखना होता कभी भी। पढ़ने का तरीका ये रखना कि आपके पास ज्यादा से ज्यादा पॉइंट आ जाएं। जब भी, भी आप भारत बांग्लादेश संबंधों पे सोचो तो आपके पास टिप्स पे होने चाहिए पॉइंट्स कि इन इन क्षेत्रों में सहयोग हो रहा है भाई, इन इन क्षेत्रों में हम संधि समझौते कर रहे हैं एक दूसरे देशों के साथ, है ना। जैसे आप देखोगे 1920 में किन किन हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग की रूपरेखा तय की गई, यानी हम हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग कर रहे हैं। हम भूमि सीमा से संबंधित मामले और उसके सीमांकन के लिए प्रोटोकॉल को फॉलो कर रहे हैं। कृषि क्षेत्र में सहयोग कर रहे हैं हम। अपव्यय में सहयोग और सुरक्षा के लिए समझौता ज्ञापन, इसको छोड़ दो, यानी कृषि, भूमि, हाइड्रोकार्बन, स्वास्थ्य, संस्कृति और ये क्या नाम है, सीमा के सीमांकन और प्रबंधन। तो आपको सात आठ पॉइंट याद हुए अच्छे से कि किन किन क्षेत्रों में भारत और बांग्लादेश के बीच रिसेंट समझौते हुए हैं और किन किन क्षेत्रों में हम सहयोग कर रहे हैं। तो आपको वैसे तो बहुत सारे आगे भी पढ़ोगे, रक्षा क्षेत्र में है, ऊर्जा क्षेत्र में है, लेकिन कुछ कुछ मुद्दे आपके पता होने चाहिए। जैसे आप जब भी, भी लिखोगे तो भाई स्वास्थ्य में है, सीमा प्रबंधन में है, कृषि में है, हाइड्रोकार्बन्स में है, है ना। तो ध्यान रखना। ये थी आपकी पृष्ठभूमि। pakistan की तरह बंग, भारत बांग्लादेश संबंध नौ दिन नहीं चलेंगे। pakistan अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है भाई, मतलब हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन मुद्दे परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। तो एक एक मुद्दे को डिटेल से समझाना था तो डिटेल से तो पढ़ना पड़ेगा। पृष्ठभूमि इतनी ही है और आपको इससे ज्यादा पृष्ठभूमि जानने की जरूरत भी नहीं है।
क्योंकि पृष्ठभूमि से कभी क्वेश्चन नहीं बनता है। बस पृष्ठभूमि इसलिए जरूरी होती है ताकि आप कोई मुद्दा समझ रहे हो तो आपकी समझ बेहतर हो जाए। यहां तक किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत? बताओ, क्या बोल रहे हो? एसपी कुंतल, क्या बात है भाई। अच्छा, हो सकता है आपका नाम सत्यपाल हो, लेकिन ठीक है एसपी कुंतल अपने आप। बैच का टाइमिंग बच्चे मेरे हाथ में नहीं है, बैच का टाइमिंग इवनिंग में ही रहेगा, शाम के छह बजे, छह से नौ सारा दिन पढ़ाई करो, उसके बाद छह से नौ बढ़िया क्लास करो, सही टाइमिंग है वो। क्या बोल रहे हो अंकित? भारत ने दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र के तहत वर्ष 2011 से ही बांग्लादेश को तंबाकू और शराब को छोड़कर सभी टैरिफ लाइनों पर ड्यूटी फ्री कोटा। बिल्कुल सही बात है, अभी आ, आऊंगी मैं आर्थिक संबंधों पे अलग से आऊंगी। आर्थिक संबंध मैंने यहाँ पे नहीं बताए, मैंने आपको पहले ही बताया है कि चाहे भारत बांग्लादेश रक्षा संबंध है, आर्थिक संबंध है, ऊर्जा के क्षेत्र में है, सीमा के क्षेत्र में विवाद है, तिस्ता नदी जल विवाद है, ठीक है, इन अवैध प्रवासियों वाला मुद्दा है, तो इन सारे मुद्दों को हम अलग से डिस्कस करेंगे। वैसे बिल्कुल सही बोल रहे हो, आर्थिक संबंधों को बेहतर बनाने के लिए दोनों देशों की तरफ से बहुत सारे प्रयास हुए हैं और आप यदि देखोगे दोनों देश बहुत सारे संगठनों में पार्टिसिपेंट हैं इक्वली। जैसे आप देखोगे सार्क में दोनों हैं, बिमस्टेक में दोनों हैं, इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन जो है आईओआरए उसमें दोनों हैं, कॉमनवेल्थ में दोनों हैं। तो ऐसे में बहुत सारे अंतरराष्ट्रीय संगठनों में या क्षेत्रीय संगठनों में दोनों देश पार्टिसिपेंट है, भागीदार हैं। ठीक है, ध्यान रखना। अब हमारा दूसरा मुद्दा है भारत बांग्लादेश संबंधों का महत्व, कि आखिर बांग्लादेश हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है। इस महत्व को जानना भी जरूरी है। सीधा सीधा क्वेश्चन यहां से बन सकता है कि भारत और बांग्लादेश, अब बांग्लादेश भारत के लिए किन किन आधारों पर महत्वपूर्ण है, दोनों देशों के बीच में क्या क्या चुनौतियां हैं और क्या क्या समाधान हो सकते हैं। सीधा मेंस का क्वेश्चन बन सकता है। तो महत्व हमें बिल्कुल डायरेक्ट पता हो। तो भाई सबसे बड़ा महत्व है भू राजनीतिक महत्व। यदि हम जियोपॉलिटिक्स के दृष्टिकोण से देखें तो बांग्लादेश की भौगोलिक सीमाएं, बांग्लादेश की समुद्री सीमाएं हमसे मिलती है। बांग्लादेश की यदि आप लोकेशन देखोगे तो मैं मैप पे आ रही हूं बेसिकली, तो आप बांग्लादेश की लोकेशन देखिए, ये है बांग्लादेश और यहां से बस एक छोटी सी पट्टी है पूर्वोत्तर जाने की। अब हमें यदि यहां से यहां जाना पड़े तो घूम के जाना पड़ेगा, लेकिन एक रास्ता यदि भारत और बांग्लादेश के संबंध बेहतर हैं तो हम यहाँ पे जल जो हम संसाधन मजबूत कर रहे हैं उनके थ्रू, रोड के थ्रू, ट्रेन के थ्रू यहाँ पहुंच सकते हैं। यानी कनेक्टिविटी का एक बहुत बड़ा माध्यम हो सकता है बांग्लादेश। अभी मैं आगे बताऊंगी। यानी बांग्लादेश का जो भू राजनीतिक महत्व है वो भारत के लिए बहुत ज्यादा है। यहाँ पे हम कह सकते हैं कि सबसे बड़ी भू राजनीतिक महत्व की यदि हम बात करें तो पूर्वोत्तर की सुरक्षा के लिए बांग्लादेश बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। और बांग्लादेश ये तय कर सकता है कि बांग्लादेश की भूमि का प्रयोग भारत विरोधी गतिविधियों के लिए नहीं किया जाए। अगर बांग्लादेश चाहेगा तो पूर्वोत्तर में जो हमारे खिलाफ गतिविधियां हैं उनके लिए अपनी भूमि का प्रयोग नहीं होने देगा। जैसे आप देखोगे 2001 से 2008 तक बांग्लादेश की भूमि का प्रयोग हो रहा था, तो हमारे पूर्वोत्तर में भी नकारात्मक गतिविधियां, हिंसक गतिविधियां आपको देखने को मिल रही थी। लेकिन जैसे ही बांग्लादेश स्ट्रिक्ट हुआ 2008 के बाद से, वैसे ही हमारे पूर्वोत्तर में बहुत स्थिरता आई है। बहुत सारे ऐसे एंटी इंडिया लीडर्स को बांग्लादेश ने गिरफ्तार करवाया है। तो पूर्वोत्तर की सुरक्षा के दृष्टिकोण से बांग्लादेश बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आप देखोगे कि बांग्लादेश ने कार्यवाही की और पूर्वोत्तर में बहुत सारे विद्रोही समूह जो सक्रिय थे, जैसे उल्फा है, एनडीएफबी है, National Democratic Front of Bodoland या एनएससीएन वगैरह है, उनके शीर्ष नेताओं की गिरफ्तारी हुई। तो जब शीर्ष नेताओं की गिरफ्तारी हुई तो ये जो विद्रोही आंदोलन है ये कमजोर होंगे, और जब ये कमजोर होंगे तो पूर्वोत्तर की सुरक्षा को सुनिश्चित किया जा सकेगा। बात समझ में आ रही है? तो गिरफ्तारी हुई है। तो भाई पहला तो हमने देखा कि जियोपॉलिटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से पूर्वोत्तर की सुरक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा पॉइंट हमें देखना है कि पूर्वोत्तर क्षेत्र की कनेक्टिविटी के लिए भी बांग्लादेश बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि उत्तर पूर्वी राज्य स्थलरुद्ध क्षेत्र है और इस क्षेत्र से समुद्र तक पहुंचने, मतलब बहुत सारी बातें हैं कनेक्टिविटी के संदर्भ में। पहले तो आप ये देखो मैप, जैसे आप देखोगे ये पूर्वोत्तर राज्य है, यहाँ पे यहाँ पे ना म्यांमार आ जाता है। तो यदि पूर्वोत्तर राज्यों को, इन राज्यों को समुद्र तक पहुंचना है, उड़ के तो आएंगे नहीं, समुद्र तक पहुंचना है तो बांग्लादेश के माध्यम से ही आ सकते हैं। ठीक, पहली बात। दूसरी बात, यहां से यहां की कनेक्टिविटी बढ़ानी है तो बांग्लादेश का प्रयोग करना है। जब ये कनेक्टिविटी बढ़ेगी तभी तो पूर्वोत्तर का विकास हो पाएगा, है ना। तो ध्यान रखना, पूर्वोत्तर की कनेक्टिविटी, चाहे वो भूमिगत कनेक्टिविटी है, चाहे वो समुद्री कनेक्टिविटी है, इन सब के लिए बांग्लादेश का जियोपॉलिटिक्स, मतलब बांग्लादेश का एक महत्व है। तो पूर्वोत्तर की सुरक्षा के लिए महत्व है, पूर्वोत्तर की कनेक्टिविटी के लिए महत्व है। और क्या महत्व है जी? और हम देखें तो बांग्लादेश के साथ पारगमन समझौता सामाजिक आर्थिक विकास और पूर्वोत्तर भारत के एकीकरण को प्रोत्साहित करता है। यानी हम यदि, अभी मैं बताऊंगी बहुत सारे समझौते हमारे बांग्लादेश के साथ हुए हैं।
यदि हमारे समझौते बेहतर तरीके से होते हैं और संचालित बेहतर तरीके से होते हैं तो हम पूर्वोत्तर के साथ ज्यादा जुड़ाव स्थापित कर पाएंगे, है ना, ज्यादा कनेक्टिविटी स्थापित कर पाएंगे, तो पूर्वोत्तर का विकास भी हो पाएगा। और यदि पूर्वोत्तर का विकास बेहतर होता है तो हमारी जो इंटरनल सिक्योरिटी की समस्याएं हैं उनका समाधान कहीं ना कहीं हो जाएगा। तो बांग्लादेश का जियोपॉलिटिक्स इंपॉर्टेंस आपको दो मुद्दों में समझ में आया, चाहे पूर्वोत्तर की सुरक्षा हो चाहे पूर्वोत्तर की कनेक्टिविटी हो। ठीक है, अगला मुद्दा क्यों महत्वपूर्ण है बांग्लादेश हमारे लिए? दक्षिण पूर्व एशिया के लिए एक सेतु है। हम प्रयास कर रहे हैं आसियान देशों के साथ संबंधों को बेहतर बनाने का। मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ ये दक्षिण पूर्व एशिया वगैरह डिटेल से। लूक लूक जो ने रेगुलर क्लासेस सुनी है उनको दिक्कत नहीं आएगी। तो एक्ट ईस्ट पॉलिसी हो उसके लिए बांग्लादेश एक केंद्र बिंदु है। सबसे पहला स्थान क्या है? बांग्लादेश ही तो है जब हम पूर्व की ओर देखते हैं या फिर एक्ट ईस्ट पॉलिसी को देखते हैं तो, यानी एक्ट ईस्ट पॉलिसी का एक स्वाभाविक स्तंभ है बांग्लादेश। यदि बांग्लादेश के साथ हमारी कनेक्टिविटी बेहतर होती है, हमारे आर्थिक संबंध बेहतर होते हैं या अन्य क्षेत्रों में हमारा सहयोग बढ़ता है, तो स्वाभाविक तौर पे हमारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी बेहतर होती है। ठीक है, तो ध्यान रखना। इसके साथ ही बांग्लादेश बहुत सारे संगठनों में हमारे साथ है, बहुत सारे, जैसे आप देखोगे BIMSTEC, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economical Cooperation, BIMSTEC आपने सुना होगा, इसमें बांग्लादेश साथ है। BBIN मोटर व्हीकल एग्रीमेंट हमारा Bangladesh Bhutan India Nepal motor vehicle agreement जैसी पहलों का महत्वपूर्ण घटक है। और मैंने भी आपको बताया कि यदि मैं बांग्लादेश की बात करूं तो बांग्लादेश सार्क में है, बांग्लादेश बिमस्टेक में है, Bangladesh I O R A Indian Ocean Rim Association और साथ ही हम कह सकते हैं कॉमनवेल्थ में भी बांग्लादेश साथ है। और पूर्व की ओर देखो नीति का एक आधार स्तंभ है, क्योंकि कनेक्टिविटी तो फाइनली यहीं से बढ़ के फिर हम जाएंगे ना, पूर्वोत्तर में कहां से पहुंचेंगे। पूर्वोत्तर में जैसे आपने अगर एक बार मैप पे आते हैं, आपने यदि देखा हो ना, जब मैं पूर्वोत्तर की बात आप लोगों से बात कर रही थी तो मैंने बहुत सारे एग्रीमेंट बताए थे, जैसे त्रिपक्षीय राजमार्ग है भारत, म्यांमार और थाईलैंड के बीच में। भाई एक बात बताओ, यहां से यहां तक तो कनेक्टिविटी बढ़ा रहे हैं हम, ठीक, यहां से यहां तक की कनेक्टिविटी बढ़ेगी तो यहां का विकास होगा स्वाभाविक तौर पे, यहां का विकास होगा तो विरोध कम, विद्रोह कम होगा, क्योंकि रोजगार होगा, शिक्षा होगी, स्वास्थ्य होगा, ओवरऑल मानव विकास बेहतर होगा। यहां से यहां की कनेक्टिविटी तो बढ़ गई, एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत। लेकिन यहां से यहां की कनेक्टिविटी तो बांग्लादेश के थ्रू ही बढ़ सकती है। मतलब एक बहुत बड़ा जरिया है बांग्लादेश इस क्षेत्र तक जाने का। और जब यहां से यहां तक की कनेक्टिविटी बढ़ेगी, फिर यहां से यहां की कनेक्टिविटी बढ़ेगी, तब जाके हम एक्ट ईस्ट पॉलिसी को बेहतर तरीके से चरितार्थ कर पाएंगे। ठीक है, यानी आ, हमने देखा कि भाई दक्षिण पूर्व एशिया के लिए एक सेतु है और साथ ही बहुत सारे संगठनों में हम बांग्लादेश के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। देखो ये होता है ज्ञान। अब जैसे यहाँ पे मैम थर्मल पावर प्लांट भी है मैम, अरे भाई आऊंगी, ऊर्जा मैंने अभी बताया ना, ऊर्जा अलग से पढ़ना है, ठीक है, रक्षा अलग से पढ़नी है, आर्थिक संबंध अलग से पढ़ने हैं। अभी तो मैं ओवरऑल आपको एक इंपॉर्टेंस बता रही हूं भारत और बांग्लादेश संबंधों की, ठीक है। चलो कोई बात नहीं। अब अगला देख लेते हैं, दक्षिण एशिया को क्षेत्रीय शक्ति के तौर पे यदि सुदृढ़ता प्राप्त प्रदान करनी है। दक्षिण एशिया का मतलब क्या? सार्क। सार्क में सारे के सारे दक्षिण एशियाई राष्ट्र सम्मिलित हैं, है ना। तो यदि सार्क को सक्सेसफुल बनाना है, दक्षिण एशिया का आर्थिक एकीकरण करना है, तो उसमें बांग्लादेश की महत्वपूर्ण भूमिका हो सकती है। ध्यान रखना, सदस्य राष्ट्रों के मा जो मध्य सहयोग को बढ़ावा देने और इसे सुदृढ़ करने के लिए बांग्लादेश बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। जैसे आप देखते भी होंगे, यदि सार्क थोड़ा बहुत सक्सेसफुल दिखता भी है ना, तो वो भारत और बांग्लादेश संबंधों के कारण, क्योंकि भारत और बांग्लादेश के आर्थिक संबंध बहुत मजबूत हैं। दूसरा सबसे बड़ा दक्षिण एशिया में दूसरा सबसे बड़ा आर्थिक भागीदार है हमारा बांग्लादेश, है ना। तो ध्यान रखना, सार्क के सक्सेसफुल, सार्क की सफलता के लिए भी बांग्लादेश महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही समुद्री संचार मार्गों की सुरक्षा, जैसे सामरिक तौर पे जो बांग्लादेश है वो जो सामरिक तौर पे समुद्री मार्ग है उनके निकट अवस्थित है, तो ऐसे में हिंद महासागर में जो भी समुद्री डकैती या फिर इन सामरिक क्षेत्रों को असुरक्षा की सिचुएशन यदि कभी आई तो ऐसे में बांग्लादेश एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। यानी समुद्री संचार मार्गों की सुरक्षा के लिए भी बांग्लादेश एक महत्व रखता है भारत के लिए, ठीक है। इसके साथ ही आतंकवाद के विरुद्ध संघर्ष और चरमपंथवाद का विरोध। देखो वर्तमान में हम जब चुनौतियों में देखेंगे देखेंगे कि बंगल बांग्लादेश में कट्टरपंथ बढ़ रहा है, है ना, इस तरीके की गतिविधियां बढ़ रही हैं, लेकिन बांग्लादेश ने ऑफिशियली कभी आतंकवाद का समर्थन नहीं किया। ऑफिशियली तो हालांकि pakistan ने भी नहीं किया, लेकिन बांग्लादेश ने जीरो टॉलरेंस पॉलिसी की बात की है आतंकवाद के खिलाफ, जो कि भारत के हित में है। और बांग्लादेश ने कई प्रयास भी किए हैं, पहल भी की है। मतलब कभी भी आपको स्टेट आधारित आतंकवाद, जैसा कि pakistan से भारत में प्रवेश देखने को मिलता है, बांग्लादेश से देखने को नहीं मिलेगा। हम ये कह सकते हैं एक सही, एक स्थिर, उदार और सहिष्णु बांग्लादेश उग्रवादी गतिविधियों में वृद्धि को रोकने के साथ ही जितने भी चरमपंथ विरोधी प्रयास हैं उनको करेगा, खुफिया जानकारी साझा करने और अन्य आतंकवादी प्रयत्नों में भारत की सहायता कर सकता है, है ना भाई। एक स्थिर, उदार और सहिष्णु बांग्लादेश इन सब क्षेत्रों में भारत का सहयोग कर सकता है, चाहे वो चरमपंथ रोकना है, चाहे वो आतंकवादी गतिविधियों को रोकना है, है ना। तो इस तरीके के मुद्दों में भी भारत और pakistan, भारत और बांग्लादेश सहयोग कर सकते हैं। अगला इंपॉर्टेंस क्या है बांग्लादेश का? चाइना को प्रतिसंतुलित करने के लिए भी बांग्लादेश जरूरी है। जैसे आपने देखा होगा स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की पॉलिसी के तहत चाइना हिंद महासागर में अपनी भूमिका बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। बांग्लादेश के माध्यम से बहुत सारे प्रोजेक्ट्स के माध्यम से एक तरीके से इन्वेस्टमेंट करके अपना प्रभाव बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। तो ऐसे में जरूरी है एक तटस्थ बांग्लादेश। एक तटस्थ बांग्लादेश ही चाइना के आक्रामक प्रसार को नियंत्रित कर करने की क्षमता रखता है और चीन की स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की नीति का विरोध करने में भी भारत की सहायता कर सकता है। यदि हम यदि हमें चाइना को क्या करना है, काउंटर करना है, तो उसमें बांग्लादेश एक सहायक राष्ट्र हो सकता है हमारा। ठीक है, बाकी चुनौतियां वगैरह तो फिर हम बाद में देखेंगे। यहां तक बात आपको, अभी तक मैंने केवल महत्व की बात में जियोपॉलिटिक्स का महत्व बताया, तो इतना तो पल्ले पड़ा होगा कि भाई पूर्वोत्तर की सुरक्षा के लिए जरूरी है बांग्लादेश, पूर्वोत्तर की कनेक्टिविटी के लिए जरूरी है, दक्षिण पूर्व एशिया के लिए सेतु है, बहुत सारे संगठनों में हम मिलके डेवलपमेंट के काम कर रहे हैं, दक्षिण एशिया को क्षेत्रीय शक्ति के तौर पे यदि मजबूत बनाना है, सार्क को यदि मजबूत बनाना है तो बांग्लादेश इंपॉर्टेंट है, समुद्री संचार मार्गों की सुरक्षा करनी है तो चूंकि बांग्लादेश बहुत महत्वपूर्ण समुद्री संचार मार्गों के निकट अवस्थित है तो ऐसे में बांग्लादेश इंपॉर्टेंट है। आतंकवाद का मुकाबला करना है, चरमपंथ का मुकाबला करना है, खुफिया सूचनाओं को कलेक्ट करना है, तो ऐसे में बांग्लादेश हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। और चाहे चीन को प्रतिसंतुलित करना है, इस दृष्टिकोण से भी बांग्लादेश हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्लियर? बता दो फटाफट। बिल्कुल सही बात है अंकित, आएंगे उस पे आएंगे। भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन परियोजना। यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत दिक्कत है तो प्लीज कृपया करके आप पूछ लीजिए, यदि दिक्कत नहीं है तो आप मुझे थम्स अप दे दीजिए। मैम अभी भूटान के साथ प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट, भाई भूटान कहाँ पढ़ा रही हूँ <laughs> मुझे इंफॉर्मेशन दे रहे हो कि मुझे, मतलब अच्छी बात है, इंफॉर्मेशन कहीं से भी आ सकती है, मैं स्वागत करती हूँ इस तरीके की इंफॉर्मेशन का, लेकिन अभी मैं भूटान नहीं पढ़ा रही, अभी हम बांग्लादेश पढ़ रहे हैं। बांग्लादेश पढ़ लो एक बार, यहां तक समझ में आया अच्छे से?
मतलब बड़े अच्छी बात है ये, मतलब मैं इसको अप्रिशिएट करती हूँ कि आप करंट में रहते हो और बताते हो चीजों को, तो इसका मतलब है आप पढ़ रहे हो, है ना। चलो कोई बात नहीं। अब इसका दूसरा महत्व यदि हम देखें, मतलब हमने जियोपॉलिटिक्स के आधार, भौगोलिक के आधार पर महत्व देखा, यदि हम आर्थिक महत्व की बात करें तो व्यापार संबंधों को हम देखें तो बांग्लादेश दक्षिण एशिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है। इसका डेटा वगैरह जब मैं आर्थिक संबंध अलग से पढ़ाऊंगी ना उसमें बता दूंगी। यहाँ पे बस आपको ये समझना है, दूसरा सबसे बड़ा व्यापारिक सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है दक्षिण एशिया में, दूसरा नहीं सबसे बड़ा। भारत और बांग्लादेश के मध्य एक व्यापार सुविधाजनक समझौता भी हस्ताक्षरित है। ये दोनों एशिया आ, आ, क्या नाम है इसका, साफ्टा, साप्टा से लेके साफ्टा दोनों हस्ताक्षरित हैं। इसके साथ ही व्यापार सुविधाजनक समझौता दोनों के बीच में हस्ताक्षरित है। ये रहा, ये दोनों देश एशिया प्रशांत व्यापार समझौता, ममझौता नहीं है भाई, समझौता है, ठीक है। एशिया प्रशांत व्यापार समझौता जिसे आपटा बोलते हैं, सार्क अधिमान्य व्यापार समझौता जिसे साप्टा बोलते हैं, प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट और साफ्टा पर समझौते के भी सदस्य हैं। यानी इन आधारों पर भी दोनों देश अपने आर्थिक संबंधों को व्यापक बनाए हुए हैं। सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार हो गया और बहुत सारे समझौते हैं दोनों देशों के बीच में, ठीक है। तो ध्यान रखना आर्थिक आधार पर भी दोनों के संबंध बहुत स्ट्रोंग हैं, ठीक। अब यदि हम देखें निवेश के अवसर, निवेश के अवसर के पॉइंट ऑफ व्यू से यह आर्थिक में ही आ जाएगा। भारत से बांग्लादेश तक जो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश है, यानी जो भारत ने बांग्लादेश में एफडीआई 2014 में ये 243 मिलियन डॉलर था, वहीं 2018 में ये 570, लगभग दो गुना ही हो गया, मिलियन डॉलर हो गया। यानी निवेश के अवसर हैं, भारत बड़े स्तर पे बांग्लादेश में निवेश कर रहा है। आपने एक डेटा भी देख लिया कि भाई 2014 में भारत का बांग्लादेश में लगभग 250 मिलियन डॉलर मान लो, है ना, 250 मिलियन डॉलर के आसपास था और निवेश, और 2018 में जाके ये लगभग आपको 570 600 मिलियन डॉलर के आसपास देखने को मिलेगा। तो इससे दिखता है दोनों देशों के आर्थिक जो संबंध हैं वो एक पॉजिटिव डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब अगला मुद्दा कनेक्टिविटी का, कनेक्टिविटी मैं आपको बता चुकी हूं, इस कनेक्टिविटी में ये सबसे जरूरी है, इसको याद रखना, इसको यूज करना ही करना पड़ेगा भारत बांग्लादेश संबंधों में, ध्यान रखना। इसे बोलते हैं protocol on inland water transit and trade. Hindi में यदि देखें तो अंतर्देशीय जल पारागमन और व्यापार पर प्रोटोकॉल, इसे आप इंग्लिश में PIWTT समझौता बोल सकते हैं। दोनों देशों के बीच में कनेक्टिविटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है PIWTT। इसके माध्यम से अंतर क्षेत्रीय और अंतः क्षेत्रीय बॉर्डर कनेक्टिविटी हेतु जल मार्गों की क्षमता का दोहन करने के लिए बांग्लादेश की सहायता कर रहा है। यानी भारत और बांग्लादेश के मतलब बीच में बहुत सारे जल मार्ग आते हैं, तो इन जल मार्गों की क्षमता को मजबूत करने के लिए भारत बांग्लादेश का सहयोग कर रहा है। और यदि ये जल मार्ग क्षमता इनकी बढ़ती है तो कनेक्टिविटी जल मार्गों के थ्रू बढ़ेगी, और ना केवल लोगों की कनेक्टिविटी बल्कि जो हमारे आ, क्या कहते हैं सामान है वो भी इधर से उधर जल मार्गों के थ्रू हो पाएगा, कंटेनर्स वगैरह, है ना। तो ध्यान रखना PIWTT को लेके दोनों देशों के बीच में एक समझौता हुआ है जिसमें जल मार्गों की क्षमता को बढ़ाने के लिए भारत बांग्लादेश का सहयोग कर रहा है। ठीक, तो कनेक्टिविटी में भी हम देखते हैं कि भाई कनेक्टिविटी में दोनों देश सहयोग कर रहे हैं। ऊर्जा में देखें तो रूपपुर परमाणु ऊर्जा परियोजना है जो भारत रूस के सहयोग से बांग्लादेश में स्थापित कर रहा है। इसके साथ ही हम देखेंगे इसमें तो फिर वो बहुत सारी चीजें हैं, निर्माण करेंगे, स्थापना करेंगे, फिर नॉन क्रिटिकल सामग्री की आपूर्ति करेंगे बांग्लादेश को। और वर्तमान में भी हम देखें तो भारत बांग्लादेश को दैनिक आधार पे लगभग 700 मेगावाट, साढ़े छह सौ, छह सौ साठ मेगावाट बिजली की बिजली का निर्यात करता है। यानी भारत से बिजली जा रही है 660 मेगावाट। ऊर्जा के क्षेत्र में भी भारत और बांग्लादेश के बीच में हमें सहयोग देखने को मिलता है। ठीक है, ध्यान रखना। पूजा क्या बोल रहे हो मैम? भारत बांग्लादेश मैत्री, बिल्कुल सही बात है, मैत्री। बहुत सारे ऐसे पॉइंट आपको देखने को मिलेंगे जो आगे मैं करंट जब एड ऑन कराऊंगी तो इन्हीं मुद्दों को मैं एक बार करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बताऊंगी। यहाँ पे बस आप एक ओवरऑल व्यू समझो कि हाँ, हम जब भारत और बांग्लादेश का इंपॉर्टेंस लिखेंगे तो हमारे दिमाग में कुछ पॉइंट होने चाहिए। मैं अभी उन पॉइंट्स को क्लियर करा रही हूँ आपको, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो चाहे रूपपुर हो, चाहे साढ़े छह सौ साठ मेगावाट बिजली देना हो, रक्षा में हम देखेंगे तो सामरिक और परिचालन अध्ययन के साथ साथ हम उपकरण, सैन्य उपकरण उपलब्ध करा रहे हैं बांग्लादेश को, प्रौद्योगिकी हस्तांतरण कर रहे हैं। इसके साथ हम संयुक्त अभ्यास कर रहे हैं, संप्रीति के नाम से आपने देखा होगा, तो संयुक्त अभ्यास कर रहे हैं, सैन्य उपकरण दे रहे हैं, प्रौद्योगिकी दे रहे हैं। तो रक्षा संबंध भी हमारे, रक्षा संबंधों के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बांग्लादेश हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अंतरिक्ष और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग कर रहे हैं। अंतरिक्ष और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में देखेंगे, टाइम क्या हो गया? टाइम हो गया है भाई, क्योंकि ये तो अभी चलेंगी, मतलब महत्व के बाद यहां तक हम रखते हैं, इसके बाद एक बार देख लो ताकि ना आपको तसल्ली हो जाए। देखो चुनौतियां देखेंगे, चुनौतियां देखने के बाद अब मैं आपको डिटेल से एक एक मुद्दा पढ़ाऊंगी। यहां पे मैंने बस आपको एक सरसरी निगाह से दिखा दिया। यहां पे जैसे नदी जल विवाद है, नदी जल विवाद में तिस्ता विवाद क्या है, क्या सीमा विवाद क्या है, लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट क्या हुआ, आर्थिक सहयोग और कारोबार में क्या क्या वो हमें देखने को मिल रहा है, ऊर्जा में क्या क्या देखने को मिल रहा है, कनेक्टिविटी में क्या है, ठीक है, जैसे आप बार बार ये बोल रहे हो ना डीजल पाइपलाइन, डीजल पाइपलाइन, तो ये है, नोट्स में है, टेंशन ना लो, सब कुछ आपको मिलेगा। सिक्योरिटी के लेवल पे क्या कर रहे हैं, और फिर बिल्कुल नए सिरे से मतलब आपको ए टू जेड बातें इतनी बार बता दी जाएंगी। ध्यान रखना कि भारत बांग्लादेश संबंध हमारे लगभग तीन दिन तो चलेंगे, तीन दिन तो मिनिमम चलने ही चाहिए। तीन दिन के बाद ना आपसे कोई आंख बंद सोते सोते भी पूछेगा ना, ये बताओ भाई भारत और बांग्लादेश के बीच में सहयोग के क्षेत्र क्या है, आप टिप्स पे बता दोगे। बस आपको क्लासेस में आना है और ध्यान से सुनना है, ठीक है, ध्यान रखना। तो मेरे हिसाब से हाँ भाई दस बज गए, मुझे पता है, ध्यान रखना बच्चे, अभी दस बजे हमारी एमसीक्यू एमसीक्यू का सेशन, पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेशन हो रहा है इसी चैनल पे। दो मिनट में मैं फिर से आ रही हूं, उससे पहले मैं बता दूं पांचवा बैच शुरू होने जा रहा है ग्यारह मई से। एडमिशन जिसको लेना है StudyIQ की ऐप या वेबसाइट पे जाके फटाफट ले लो। एडमिशन लेने से पहले कोड यूज करना एल डी लाइव का। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी, समझ में आया, तो वीडियो को लाइक जरूर करना, जितना शेयर कर सकते हो, क्योंकि मेरी यही रहती है बात कि भाई आप जितना मैक्सिमम शेयर कर सकते हो उतना, आपको भी तो कुछ दायित्वों का, कर्तव्यों का पालन करना होगा, तो जितना शेयर कर सकते हो उतना शेयर करो। यदि अच्छा लगा तो कमेंट जरूर करना। मिलते हैं अभी दो मिनट में, तब तक के लिए।